Good afternoon all of students. हम लोग यूनिट फिफ्थ पढ़ रहे थे, जिसके अंतर्गत हम व्यावसायिक गणित पढ़ रहे थे। हमने उसके अंतर्गत अभी तक लाभ हानि का टॉपिक और प्रतिशत का टॉपिक पढ़ लिया था। नेक्स्ट जो अब हम है, हमारा है टॉपिक साधारण ब्याज, यानी कि simple interest. क्या होता है simple interest? देखो, जब भी कोई व्यक्ति है, वो किसी बैंक से या किसी भी चीज़ व्यक्ति से पैसा जब उधार लेता है तो उसको उस पैसे को जब यूज़ करना होता है तो उस पैसे को यूज़ करने के बाद उसे उसके साथ कुछ वापस जब वो लौटाता है तो उसे उसे कुछ एक्स्ट्रा पैसे भी उसके साथ देने पड़ते हैं। तो जो ये एक्स्ट्रा पैसे जो देते हैं, ये तो जो अतिरिक्त धन जो वो देते हैं, ये आपका क्या कहलाता है? ब्याज कहलाता है। ठीक है? तो जो हम पैसा उधार लेते हैं उसको तो हम कहते हैं मूलधन। जब आप ब्याज, जब आप पैसा लौटाते हैं, जब अपना मूलधन लौटाते हैं, उसके साथ कुछ पैसा लौटाते हैं तो वो ब्याज कहलाता है। और मूलधन और ब्याज का जो योग होता है, मतलब टोटल जो पैसा आप लौटाते हो अपना, वो आपका क्या कहलाता है? मिश्रधन कहलाता है। जो ब्याज होता है केवल मूलधन पर और एक निश्चित अवधि के लिए एक दर पर ही लगाया जाता है। इसे हम क्या कहते हैं? साधारण ब्याज कहते हैं। ठीक है, देखो इसके लिए कुछ फॉर्मूलेज हैं। साधारण ब्याज निकालने का तो फॉर्मूला होता है मूलधन इंटू दर इंटू समय अपॉन हंड्रेड। मूलधन बराबर, अगर मूलधन निकालना है तो क्या होगा? हंड्रेड इंटू साधारण ब्याज अपॉन दर इंटू समय। दर निकालना है तो हंड्रेड इंटू साधारण ब्याज अपॉन मूलधन इंटू समय, और समय निकालना है तो हंड्रेड इंटू साधारण ब्याज अपॉन मूलधन इंटू दर। इससे बेस्ड आपको क्वेश्चन ही करने हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन, बारह सौ पचास रुपये पर पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दो सौ उन्नीस दिन का साधारण ब्याज याद करना है। क्या क्या गिवन है देखो, मूलधन दे रखा है बारह सौ पचास, दर कितनी दे रखी है? पाँच प्रतिशत वार्षिक। समय देखो क्या दे रखा है, दो सौ उन्नीस दिन। अब चूँकि वार्षिक होता है, चलता है एक साल के लिए, तो हमें पता है, है ना, तो कितने दिन होंगे, कुल कितने दिन होते हैं हमारे पास? तीन सौ पैंसठ दिन, जिसमें से दो सौ उन्नीस दिन का, इसलिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ा, दो सौ उन्नीस दिन में तीन सौ पैंसठ का हमें भाग देना पड़ा वर्ष। ठीक है, इक्वल टू हमारे पास कितना आया, तीन अपॉन पाँच वर्ष आ गया। अब हमारे पास साधारण ब्याज का सूत्र क्या होता है, मूलधन इंटू दर इंटू समय। तो मूलधन बारह सौ पचास है, दर आपकी कितनी दे रखी है, पाँच, अपॉन क्या होता है सौ, इंटू क्या होता है समय कितना है, तीन बटा पाँच। ठीक है, इसको जब हमने सॉल्व किया, ठीक है, पाँच के टेबल से मैंने इसको सॉल्व किया है, पाँच के टेबल से पाँच दूनी दस है और फिर पाँच पाँच पच्चीस हो गया। ठीक है, उसके बाद ठीक है इसको हमने सॉल्व किया, ये पाँच के टेबल से आप काट लो, एक जीरो से एक जीरो इधर कट गया, पाँच के टेबल से आपने काटा तो है ना, तो इन सबको सॉल्व किया तो कितना आया, पिचहत्तर बटा दो, जिसका डिवाइड करने पर क्या आया, thirty seven point five zero rupees. Next question देखो, छप्पन सौ रुपये पर चार अप्रैल दो हज़ार पाँच से सोलह जून दो हज़ार पाँच तक का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज ज्ञात करना है। मूलधन दे रखा है पाँच हज़ार छः सौ रुपये, यहाँ टाइम क्या से दे रखा है, चार अप्रैल दो हज़ार पाँच से सोलह जून, यानी कितने दिन हो गए देखो, चार अप्रैल चार दिन तो निकल गए, बचे कितने दिन, टोटल कितने दिन हो गए, छब्बीस दिन।
ठीक है? तो समय कैसे हुआ हमारे पास? छब्बीस, ठीक है? फिर उसके बाद अप्रैल के बाद मई मई का पूरा है तो कितने इकतीस दिन होते हैं तो थर्टी वन। उसके बाद हमारे पास कितने, जून के कितने दिन? सोलह दिन। तो टोटल मिला के हमारे पास दिन तो कितने हो गए? सेवेंटी थ्री डेज़ हो गए, ठीक है? अब वार्षिक है, इसलिए हम क्या करेंगे? थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ होते हैं तो थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ का डिवाइडेशन किया। कितना आया? वन अपॉइंट फाइव होती है से डायरेक्ट इसको कैंसिल किया, वन अपॉइंट फाइव वर्ष आ गया। दर कितनी दे रखी है? पाँच प्रतिशत वार्षिक आपको क्या दे रखी है? दर दे रखी है, ठीक है? तो साधारण ब्याज का सूत्र लगाया है छप्पन सौ इंटू मूलधन इंटू समय, दर इंटू समय। तो हमने लिखा दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गए, पाँच से पाँच कैंसिल हो गए, कितना बचा? छप्पन रुपये। तो ब्याज कितना लगा? छप्पन रुपये, ठीक है। अब आता है क्वेश्चन नंबर थ्री। किसी धन का साधारण ब्याज की छः सही एक बटा चार प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का मिश्र धन छः हज़ार छः सौ पचास रुपये है। यह धन हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ हमें क्या दे रखा है? मिश्र धन दे रखा है, ब्याज जो किस वो धन निकालना है, ठीक है। तो हमें दर दे रखी है, हमें समय दे रखा है और हमें मिश्र धन दे रखा है और हमें क्या निकालना है? मूलधन, यानी आपका धन कितना था जिसमें आप ब्याज लगा कर आपने ये मिश्र धन दिया, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या हमें हमने मान लिया कि वो धन जो था वो कितना है? एक्स रुपया, क्योंकि धन तो हमें पता ही नहीं है, ठीक है। दर हमें दे रखी है, ठीक है, कितनी? छः से एक बटा चार यानी छः चौक चौबीस और एक पच्चीस बटा चार प्रतिशत वार्षिक, ठीक है। समय दे रखा है तीन वर्ष का और हमें दे रखा है मिश्र धन दे रखा है। अब हमें पता है कि मिश्र धन किससे निकलता है? मूलधन प्लस ब्याज के योग से निकलता है, ठीक है। तो हमने साधारण ब्याज का सूत्र तो लगा दिया कि एक्स इंटू पच्चीस अपॉन सौ, पच्चीस अपॉन चार इंटू वन अपॉन सौ इंटू थ्री, जो हमारा सूत्र है, मूलधन इंटू समय इंटू दर का। मूलधन एक्स है तो वही रहने दिया है जो बाकी। अब हमें क्या दे रखा है? मिश्रधन। हमें हमें मिश्रधन दे रखा है, इसलिए हमने क्या लगाया? मिश्रधन बराबर मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन हमें पता है एक्स है, ब्याज का सूत्र से हमने अभी निकाल रखा है, इसको हमने यहाँ पर रख दिया। और मिश्रधन हमें दे रखा है क्वेश्चन के अंदर कितना? छः हज़ार छः सौ पचास रुपये। इसको हमने सॉल्व किया, पच्चीस के टेबल से सौ को काटा, पच्चीस चौक सौ हो गए। इसको सॉल्व किया, three into x three x हो गया, चार और इंटू चार कितना हो गया? सोलह। इसका अब हमने यहाँ सॉल्व करने के लिए क्या लिया? एलसीएम ले लिया। सोलह का एलसीएम लोगे कितना आया? सोलह। इसको इससे किया तो वन, सोलह वन सोलह और एक्स इंटू किया तो सोलह एक्स, यहाँ सोलह वन और यहाँ कितना हो जाएगा? थ्री एक्स, है ना। सोलह में सोलह का डिवाइड किया तो वन बार और वन करा तो वन इंटू थ्री एक्स तो थ्री एक्स, तो सोलह x plus three x upon सोलह, ठीक है। ये अपनी जगह पे सोलह एक्स प्लस थ्री एक्स को किया तो नाइनटीन एक्स अपॉन कितना हो गया? सोलह। अब इसको हमने सॉल्व किया, यानी छः छः पाँच जीरो इंटू सोलह को आप इधर लेके जाओगे तो क्या आ जाएगा? इंटू सोलह और उन्नीस चला जाएगा नीचे और यहाँ बचेगा क्या? सिर्फ एक्स, यानी उन्नीस के टेबल से जब हमने इसको काटा तो कितना आया? तीन सौ पचास, तीन सौ पचास है ना, और तीन सौ पचास इंटू सोलह को मल्टीप्लाई किया है तो कितना आया? छप्पन सौ रुपये, यानी हमारा वो धन कितना है? छप्पन सौ रुपये हमारा क्या है? धन है, ठीक है। ये आ गया आपका मूलधन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किसी भी धन का साधारण ब्याज से दो वर्ष का मिश्र धन चौबीस अस्सी सौ रुपये, सॉरी एटी फोर रुपीज़ हैं, एटी फोर थाउजेंड रुपीज़ हैं तथा साढ़े तीन वर्ष का मिश्र धन नौ हज़ार सात सौ, नौ हज़ार पिचहत्तर रुपये हो जाता है। तो मूलधन ज्ञात करना है तो जब ब्याज की दर आपको कितनी दे रखी है? छः प्रतिशत दे रखी है। समय दे रखा है दो वर्ष, मिश्र धन दे रखा है आठ चार ज़ीरो ज़ीरो रुपये, दर दे रखी है छः प्रतिशत और मूलधन आपको फाइंड आउट करना है। ब्याज बराबर हम जानते हैं क्या होता है, मिश्र धन बराबर हमारे पास क्या होता है, मिश्र धन बराबर हमारे पास होता है मूलधन प्लस ब्याज। आपको क्या दे रखा है, मूलधन आपको दे नहीं रखा है, मिश्र धन आपको दे रखा है कितना, आठ हज़ार चार सौ, आठ हज़ार चार सौ रुपये, और ब्याज आपको दे रख, ब्याज आपके पास नहीं, तो हमने ब्याज बराबर क्या लिख सकते हैं, इसको इधर लेके जाओगे तो मिश्र धन माइनस मूलधन, तो आठ हज़ार चार सौ माइनस एक्स हो गया। आठ हज़ार चार सौ माइनस एक्स बराबर ब्याज का सूत्र से हम जानते हैं कि मूलधन इंटू समय इंटू दर। मूलधन कितना है, एक्स है, दर कितनी है, <coughs> सिक्स अपॉन हंड्रेड हो गया, और समय कितना दे रखा है, दो वर्ष। इसको हमने सॉल्व किया, हमारे पास क्या आया देखो, आठ हज़ार चार सौ माइनस एक्स अपॉन बारह अपॉन एक्स क्या हो गया, हंड्रेड। फिर हंड्रेड को इधर मल्टीप्लाई करोगे तो दो बार इधर जीरो हो जाएगा, इससे मल्टीप्लाई हो हंड्रेड एक्स बराबर बारह एक्स। इस हंड्रेड को आप इक्वल टू के इधर लेके जाओ तो हंड्रेड एक्स प्लस बारह एक्स कितने हो गए, एक सौ बारह एक्स। इसको जब आपने सॉल्व किया तो एक्स बराबर आठ zero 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 upon x कितनी बार चला गया, जब हमने इसका डिवाइड किया तो कितना आया, सेवन फाइव ज़ीरो ज़ीरो रुपये। सिमिलरली हम जो मिश्रधन नौ हज़ार पिचहत्तर दे रखा है उसके लिए भी हम इसी तरह से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कोई धन आठ वर्ष में दुगना हो जाएगा? किस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कोई धन, ठीक है, कोई धन है, कितने वर्ष में दुगना हो जाएगा, आठ वर्ष में। समय दे रखा है आपको आठ वर्ष, ठीक है। मूलधन आपको पता नहीं कितना हो गया एक्स, दर आपको पता नहीं, हमने लिखा आठ, क्योंकि दर तो हमें ज्ञात ही करनी थी, तो आठ प्रतिशत वार्षिक क्या दे रखा है, कोई धन दुगना हो जाता है, यानी कि जब हमने उस पर जब हमने उसको लौटाया तो वह धन दुगना हो गया। आठ साल के बाद उसकी दे रखी कि आठ साल बाद आपको उस दर से, वार्षिक की दर से आपको उसको लौटाना है, है ना। तो मिश्र धन कितना हो जाएगा, टू एक्स हो गया, दुगना दे रखा है नहीं, तो एक्स और टू एक्स हो गया। अब मिश्र धन है, मूलधन है, तो ब्याज हम निकाल सकते हैं किसके सूत्र से, मिश्र धन बराबर मूलधन प्लस ब्याज से। मिश्र धन, ठीक है, तो आपने क्या किया, मिश्र धन बराबर ये सूत्र है हमारा, वही मिश्र धन बराबर मूलधन प्लस ब्याज से। मिश्रधन दे रखा है टू एक्स, मूलधन दे रखा है एक्स और ब्याज हमें पता नहीं है, तो हमारे पास ब्याज ही निकल के क्या आएगा, टू एक्स माइनस एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स। तो ये एक्स यानी ब्याज कितना हो गया एक्स। अब हमें सूत्र पता है कि मूलधन इंटू समय इंटू दर, तो मूलधन एक्स है, आर आपको दे रखा है आर अपॉन हंड्रेड हो जाएगा और आठ वर्ष दे रखा है, बराबर क्या है, ब्याज कितना निकला एक्स। इसको सॉल्व किया हमने तो देखो आठ चार के टेबल से चार दूनी आठ और पच्चीस, ठीक है, तो two R upon twenty five equal to one, यानी कि टू are बराबर ट्वेंटी फाइव, आर बराबर पच्चीस अपॉन दो, यानी कि साढ़े बारह प्रतिशत, ठीक है। नहीं देखो क्वेश्चन सिक्स, दस हज़ार रुपये का छः प्रतिशत वार्षिक दर से नौ महीने का साधारण ब्याज क्या होगा। मूलधन दस हज़ार रुपये, दर छः प्रतिशत, समय दे रखा है कितने, नौ महीने, एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह महीने होते हैं, इसलिए नौ अपॉन बारह, ठीक है, बारह वर्ष, क्योंकि वार्षिक पे चलता है तो नौ अपॉन बारह। साधारण ब्याज का सूत्र हमने लगाया, इसको सॉल्व किया कितना है, चार सौ पचास रुपये। नेक्स्ट देखो, साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से तीन वर्ष में साढ़े चार सॉरी चार हज़ार पाँच सौ रुपये का मिश्रधन पाँच हज़ार चार सौ रुपये हो जाएगा। समय दे रखा है आपको, मूलधन दे रखा है और मिश्रधन दे रखा है और दर दे रखी है। साधारण ब्याज के वही मिश्रधन वाले सूत्र से हमने लिखा है तो साधारण ब्याज बराबर क्या आ जाएगा? मिश्रधन माइनस मूलधन। मिश्रधन माइनस मूलधन क्या गया? नौ सौ रुपये। दर निकालने का सूत्र क्या है? हंड्रेड इंटू साधारण ब्याज अपन मूलधन इंटू समय। सारी चीज़ें आपको गिवन है, हमने इस सिर्फ़ फॉर्मूले में सबको पुट किया है और सॉल्व किया है, ठीक है? सिंपली जैसे सॉल्व करते टेबल थ्रू काट के, ठीक है? बीस अपॉन दी यानी कि छः सही दो बटा तीन प्रतिशत आपके पास इसका आंसर आ चुका है, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। कोई धन साधारण ब्याज से तीस वर्ष में तिगुना हो जाता है तो ब्याज की वार्षिक दर कितनी है? धन दे रखा है एक्स प्रतिशत, वही धन ज्ञात करना है, मिश्र धन दे रखा है थ्री एक्स, ब्याज दे रखा है टू एक्स। हमने अभी सॉल्व किया इसी क्वेश्चन को। एक थ्री एक्स माइनस एक्स करोगे तो टू एक्स आ गया। ब्याज का सूत्र लगाया एक्स इंटू मूलधन इंटू दर इंटू समय, ठीक है? तो x into three thirty into R upon hundred बराबर कितना हो गया? ब्याज कितना निकाला? टू एक्स सॉल्व किया three R upon ten equal to two, three R बराबर ट्वेंटी, are बराबर twenty upon three, six by two by three, six I two by three प्रतिशत। नेक्स्ट, किसी धन का साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक दर से पंद्रह महीने के साधारण ब्याज तथा साढ़े सात सॉरी, साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक दर से आठ महीने के साधारण ब्याज का अंतर दे रखा है thirty two point five zero है तो वह धन क्या है? यानी मूलधन अपने को पता नहीं, निकालना है। मूलधन एक्स रुपये, समय कितना? पंद्रह महीने पंद्रह महीने का मतलब पंद्रह अपन बारह एक साल में होते हैं इसलिए बारह। दर कितनी हो गई? साढ़े सात प्रतिशत यानी कि पंद्रह बटा दो प्रतिशत। ब्याज कितना हो गया? वही मूलधन इंटू समय इंटू दर और अपॉन हंड्रेड, ठीक है। इसी तरह दूसरे वाले के लिए भी धन कितना एक्स रुपये, समय आठ महीने, आठ अपॉन बारह, दर दे रखी है साढ़े बारह प्रतिशत यानी कि पच्चीस अपॉन दो प्रतिशत। ब्याज का सूत्र लगाया, हम दे रखा है कि ब्याज का अंतर यानी कि इस ब्याज और इस ब्याज, ये दोनों का अंतर कितना दे रखा है thirty two point five zero. तो हमने लिखा thirty two point five zero और इन दोनों का अंतर निकाला। इन दोनों को जब हमने सॉल्व किया हमारे पास आया पंद्रह एक्स अपॉन वन सिक्सटी और माइनस एक्स अपॉन ट्वेल्व। इसको जब हमने सॉल्व किया है देखो five x minus four eight zero आ गया, four eight zero into three twenty five, इसको सॉल्व करके हमने ये सारे आंसर निकाला, थ्री वन टू ज़ीरो आ गया, ठीक है। तो ये साधारण ब्याज का टॉपिक आज ख़त्म हो गया है। इसके लिए आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। और अब इसका जो नेक्स्ट टॉपिक होएगा, हम इसमें ही ब्याज के अंदर ही आपका चक्रवृद्धि ब्याज है, तो चक्रवृद्धि ब्याज भी हम इसके अंदर पढ़ेंगे। बाकी ये टॉपिक आपका आज ख़त्म हो गया। इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हो और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपको दे दूँगी तो आप उनको सॉल्व करिएगा, ठीक है। और इन सारे सवाल को आप खुद भी सॉल्व करके देखना ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएंगे। Okay okay, good bye.